Welcome class आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना नेक्स्ट लेक्चर फर्स्ट लेक्चर हम लेंगे प्लांट फाइकोलॉजी और बायोलॉजी का that is reproduction of batrachospermum ठीक है, यही हमने छोड़ा था, यही से हम स्टार्ट कर रहे हैं। ओके सबसे पहले हम देखते हैं इसमें एसेक्सुअल reproduction एसेक्सुअल reproduction किस तरह से होती है इसके अंदर? Asexual reproduction is by non motile asexual spore ठीक है? Asexual reproduction is done by non motile asexual spore that is monospore ठीक है? हमने ये मोनोस्पोर टेट्रास्पोर और पैरास्पोर हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है? उसमें हमने पढ़ा था कि जो मोनोस्पोर होता है वो वेजिटेटिव जो प्लांट बॉडी है उसी से बनता है, ठीक है? तो स्पोर आपको पता है कि स्पोर से होने वाले रिप्रोडक्शन को हम क्या कहते हैं? Asexual reproduction asexual reproduction spores formation से होती है। इसके अंदर स्पोर कौन सा है? मोनोस्पोर और ये मोनोस्पोर बनता है जुवेनाइल स्टेज जुवेनाइल जो जुवेनाइल स्टेज होती है, ये एक्चुअली यंग स्टेज को बोलते हैं, ठीक है? यंग स्टेज को जो बिल्कुल न्यू स्टेज होती है, जब प्लांट बिल्कुल निकलता है या एल्जी का थैलस बिल्कुल बन रहा होता है, फॉर्मेशन की स्टेज में होता है, अभी ना तो वो मतलब इमेच्योर होता है, ना ही वो एडल्ट की तरफ गया होता है। जो उसका यंग स्टेज है ना, उसको हम क्या कहते हैं? जुवेनाइल स्टेज बोलते हैं, या उसके बाद कैंट्रेंसिया स्टेज, या इसके ऊपर मोनोस्पोर बनते हैं कैंट्रेसिया स्टेज पे या फिर जुवेनाइल स्टेज पे। ये दो स्टेजेस हैं batrachospermum की, जिसके ऊपर क्या होते हैं? एसेक्सुअल reproduction होती है। मोनोस्पोर इन दोनों स्टेजेस के ऊपर बनते हैं, या जुवेनाइल स्टेज के ऊपर बनेगी या फिर कैंट्रेशिया स्टेज के ऊपर बनेगी, ठीक है। कैंट्रेशिया स्टेज हम नेक्स्ट जो है ना फर्टिलाइजेशन के बाद डेवलपमेंट पढ़ेंगे, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि ये कैंट्रेशिया स्टेज जो है वो आ, क्या होती है, ठीक है। तो asexual reproduction is done by non motile asexual spores, that spores are monospores जो बनते हैं जुवेनाइल स्टेज पे या फिर कैंट्रेंशिया स्टेज पे। Next is sexual reproduction. Sexual reproduction इसके अंदर किस तरह से होती है? ऊगैमस टाइप की होती है। सेक्सुअल reproduction किस टाइप की होती है? ऊगैमस टाइप की। आपको पता है ऊगैमस reproduction क्या होती है, जिसमें दोनों जो होते हैं मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव जो पार्ट्स हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं, वो क्या होते हैं? स्ट्रक्चरली और फंक्शनली डिफरेंट होते हैं। शेप भी, स्ट्रक्चर भी, साइज भी उनका क्या होता है? डिफरेंट होता है, ठीक है। होमोथैलिक होते हैं या फिर हेट्रोथैलिक होते हैं। होमोथैलिक का क्या मतलब है कि दोनों जो है, जो मतलब उसके रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं मेल और फीमेल, वो एक ही प्लांट पे होंगे। हेट्रोथैलिक का क्या मतलब है कि जो उसके मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव जो पार्ट्स हैं, जो स्ट्रक्चर्स हैं, वो क्या होंगे? डिफरेंट प्लांट्स के ऊपर प्रेजेंट होंगे, ठीक है।
तो उसके बाद जो उसके रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं, वो है स्पर्मेटेजिया और कार्पोगोनियम। स्पर्मेटेजियम क्या है एक जो है वो मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है और कार्पोगोनियम क्या है, फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है। ये हम होमोथैलिक भी हो सकते हैं और हेट्रोथैलिक भी हो सकते हैं मतलब एक प्लांट के ऊपर दोनों ग्रो कर सकते हैं या फिर दो डिफरेंट थैलस के ऊपर या दो डिफरेंट प्लांट्स के ऊपर भी ग्रो कर सकते हैं। तो हम उन्हें क्या कहेंगे, हेट्रोथैलिक। सबसे पहले पढ़ते हैं एंथ्रीडिया मतलब कि एंथ्रीडिया में क्या आएगा, स्पर्मेटेजिया। एंथ्रीडिया को हम batrachospermum के अंदर एंथ्रीडिया को हम क्या बोलते हैं, spermatangia. Okay, male sex organ, ये जो स्पर्मेटेजिया है एंथ्रीडिया, ये क्या होता है, मेल सेक्स ऑर्गन या मेल सेक्स स्ट्रक्चर होता है। यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर होता है। ये क्या स्ट्रक्चर होता है, यूनिसेलुलर, मतलब एक सेल पे कंसिस्ट करता है, एक सेल पे मुश्तमिल होता है, वन सेल स्ट्रक्चर है ये, यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर है। थिक वॉल्ड होता है, ठीक है, वॉल उसकी क्या होती है, थिक होती है। कलरलेस होता है, इसका कोई कलर नहीं होता, इसके अंदर कोई पिगमेंट वगैरह प्रेजेंट नहीं होता। राउंडेड इन शेप और ग्लोब्यूल्स मतलब राउंड शेप में ये प्रेजेंट होता है। क्लियर। प्रोड्यूस सिंगली, या तो सिंगल प्रोड्यूस करेगा या फिर क्या होगा, इन पेयर्स, पेयर में दो की फॉर्म में और इन ग्रुप ऑफ फोर्स या फिर टेट्रा फोर की फॉर्म में प्रेजेंट होगा। ठीक है, प्रोड्यूस सिंगली, या तो सिंगल प्रोड्यूस होगा एक, या फिर क्या होगा पेयर की फॉर्म में दो सेल्स होंगे, या फिर क्या होगा ग्रुप की फॉर्म में प्रेजेंट होंगे, फोर एंथ्रीडिया इकट्ठे प्रेजेंट होंगे, या फिर फोर कार्पोगोनियम इकट्ठे प्रेजेंट होंगे। Protoplast changed into single non-motile uh, spermatium. It's spermatium, S P E R M A T I O U M, spermatium. जो प्रोटोप्लास्ट है यूनिसेलुलर है ना, जो कार्पोगोनियम है, सॉरी जो स्पर्मेटेजियम है वो क्या है, यूनिसेलुलर है, एक सेल है। तो उस एक सेल का जो प्रोटोप्लास्ट है, मतलब उस एक सेल का जो न्यूक्लियस है, साइटोप्लाज्म है और जो ब्रेन है उसकी, वो चेंज हो जाती है सिंगल नॉन मोटाइल स्पर्मेटियम में। ठीक है, मतलब इसका जो स्पर्म है उसको हम क्या कहते हैं, स्पर्मेटियम। स्पर्मेटेजियम में जो मेल बनता है स्पर्म, उसको हम क्या कहते हैं, spermatium. Clear. Antheridial wall rupture release spermatium. अब इस हम ये नॉन मोटाइल बात कर रहे हैं हम, ठीक है, मतलब इसमें फ्लैजिला प्रेजेंट नहीं है, तो क्या होता है इसकी एंथ्रीडियल वाल रप्चर कर जाती है और उसमें से स्पर्मेटियम क्या हो जाता है, रिलीज हो जाता है। क्लियर। हम फिर से इसको देखते हैं कि जो स्पर्मेटियम है या फिर जो एंथ्रीडियम है, उस वो हम वो क्या होता है, मेल सेक्स ऑर्गन है यूनिसेलुलर इन स्ट्रक्चर होता है मतलब कि स्ट्रक्चर एक सेल पे कंसिस्ट करता है, ठीक है। थिक वॉल्ड होते हैं, कलरलेस होते हैं और राउंडेड इन शेप होते हैं। प्रोड्यूस सिंगली, या तो सिंगल सिंगल प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, या पेयर्स की फॉर्म में प्रोड्यूस होंगे, या फिर फोर ग्रुप ऑफ फोर्स की फॉर्म में प्रोड्यूस होंगे। अब ये बनता कैसे है कि जो सेल है, जिस जो स्पर्मेटियम का सेल है, यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर है ना, स्पर्मेटेंजियम, स्पर्मेटेंजियम का जो सेल है वो राउंड ऑफ करके सिंगल स्पर्मेटियम नॉन मोटाइल स्पर्मेटियम में चेंज हो जाएगा, ठीक है। चेंज होने के बाद उसकी थ्री वाल रप्चर कर जाएगी और स्पर्मेटियम उसमें से रिलीज हो जाएगा। ये देखिए, ये इसका स्ट्रक्चर है, ये इसकी थ्री वॉल है, ये स्पर्मेटेंजियम है, ठीक है, ये स्पर्मेटेंजियम है, ये सारा का सारा स्पर्मेटेंजियम है सिंगल, ठीक है, या तो ये सिंगल की फॉर्म में होगा, ठीक है, या फिर ये इस तरह पेयर की फॉर्म में प्रेजेंट होगा, या फिर ये क्या होगा, ग्रुप ऑफ फोर की फॉर्म में प्रेजेंट होगा। क्लियर होगी। ये स्पर्मेटेंजियम है, मतलब ये स्पर्मेटेंजिया है, ठीक है, और ये उसके बाहर जो है वो स्पर्म्स जब निकलते हैं वो ये स्पर्मेटिया बन जाते हैं। क्लियर होगी बात। या तो हम क्या कह रहे हैं कि ये टू की फॉर्म में या ग्रुप ऑफ फोर की फॉर्म में। क्लियर। ये इसकी एंथ्रीडियल वॉल। ओके, नेक्स्ट है कार्पोगोनियम। कार्पोगोनियम, कार्पोगोनियम क्या है? फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक है, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। ये भी क्या होते हैं? यूनिसेल्युलर, ये भी यूनिसेल्युलर होता है। Elongated cell at the base, इसकी बेस के ऊपर एक इलोंगेटेड सेल प्रेजेंट होता है। अपर जो इसका लार्जर पोर्शन होता है वो लार्ज होता है, उसे हम क्या बोलते हैं? ट्राइकोगाइन। और लोअर स्वॉलन पोर्शन को हम क्या बोलते हैं? मायरोफोर, ठीक है। अपर लार्जर पोर्शन को हम क्या बोलते हैं? ट्राइकोगाइन। लोअर स्वॉलन पोर्शन को हम क्या बोलते हैं? Myophore. Branch bearing carpogonium called ascocarp, ऐसी ब्रांच जिसके ऊपर कार्पोगोनियम लगा हुआ होता है उस ब्रांच को हम क्या बोलते हैं? एस्कोकार्प। ये इसका स्ट्रक्चर है। ये उसका लार्जर पोर्शन अपर, इसको हम क्या बोलते हैं? ट्राइकोगाइन। ये इसका लोअर स्वॉलन पोर्शन है, इसको हम मायरोफोर बोलते हैं। ये दरमियान में एग प्रेजेंट है, ठीक है। ये पूरा कार्पोगोनियम, ये स्टेराइल सेल है, ये एस्कोकार्प है। क्लियर। फिर से हम देख लेते हैं। हम कह रहे हैं कि ये क्या है? ये ट्राइकोगाइन है, अपर लार्जर पोर्शन, ठीक है। ये बेसल स्वॉलन पोर्शन का मायरोफोर बोलते हैं, ठीक है। ये इसकी स्टेराइल सेल प्रेजेंट है और ये वो ब्रांच है जिसके ऊपर ये लगा हुआ है, इसको हम क्या बोलते हैं? एस्कोकार्प। क्लियर।
ठीक है? फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है यूनिसेलुलर है इलोंगेटेड सेल उसकी बेस पे प्रेजेंट होता है। अपर लार्जर पोर्शन को हम ट्राइकोगाइन बोलते हैं लोअर स्मॉलर पोर्शन को हम मायरोफोर बोलते हैं। ब्रांच जिसके ऊपर कार्पोगोनियम लगा हुआ था उसको हम क्या बोलते हैं? Ascocarp ascocarp consist of four cell ascocarp में कितने सेल्स होते हैं? फोर सेल पे एस्कोकार्प क्या करता है? कंसिस्ट करता है। टर्मिनल सेल फॉर्म कार्पोगोनियम मतलब एस्कोकार्प पे चार सेल होते हैं वन टू थ्री फोर जो उसका सबसे एंड वाला टर्मिनल सेल होता है, उसके ऊपर क्या बन जाता है? कार्पोगोनियम ठीक है? कार्पोगोनियम का जो एग न्यूक्लियस होता है, उसके वो किस पे प्रेजेंट होता है? मायरोफोर में, जो हम एग देख के आए हैं, ठीक है? मायरोफोर में प्रेजेंट होता है। Egg nucleus present in myophore egg nucleus change surround करेगा किसको? एग न्यूक्लियस है ना सिर्फ़ एग न्यूक्लियस जब साइटोप्लाज्म में कलेक्ट हो जाएगा तो वो किस पे चेंज हो जाएगा? एग में, ठीक है? पहले एग न्यूक्लियस है मतलब कार्पोगोनियम का जो न्यूक्लियस है उसको हमने क्या कह दिया? एग न्यूक्लियस। एग न्यूक्लियस जब अपने क्या करेगा? साइटोप्लाज्म को कलेक्ट करेगा तो किस पे चेंज हो जाएगा? एग में। क्लियर? ओके, ट्राइकोगाइन फिर क्या करेगा? सेपरेट हो जाएगा मायरोफोर से। किस तरह? कंस्ट्रिक्शन बनेगी, ठीक है? कंस्ट्रिक्शन बनेगी और ट्राइकोगाइन अलहदा हो जाएगा मायरोफोर से। और फिर हम ट्राइकोगाइन को किस लिए यूज़ करते हैं? स्पर्म को रिसीव करने के लिए। क्या करने के लिए? स्पर्म को रिसीव करने के लिए। हम फिर से देखते हैं, फिर हम डायग्राम को देखते हैं कि ascocarp consist of four cells, ठीक है? टर्मिनल सेल कार्पोगोनियम में चेंज हो जाता है तो कार्पोगोनियम का जो न्यूक्लियस है वो एक्ट करता है as a egg egg nucleus. Egg nucleus के गिर्द जब साइटोप्लाज्म कलेक्ट हो जाता है तो किस में चेंज हो जाता है? एग के अंदर, ठीक है? फिर ट्राइकोगाइन और मायरोफोर अलहदा हो जाते हैं, ठीक है? एक कंस्ट्रिक्शन की वजह से, और फिर जो ट्राइकोगाइन है वो स्पर्म को रिसीव करने में हेल्प आउट करता है। क्लियर? ये देखिए, ये हम सबसे पहले बात हमने किया कि ट्राइकोगाइन के क्या होते हैं? फोर सेल्स होते हैं। क्या होते हैं? फोर सेल्स। ये इस तरह से वन टू थ्री फोर। जो टर्मिनल सेल है उसके ऊपर क्या बन गया है? Carpogonium. One two three four cells है, ठीक है? टर्मिनल सेल कार्पोगोनियम में चेंज हो गया। फिर हमने क्या देखा कि ये जो ट्राइकोगाइन है और जो मायरोफोर है वो डिवाइड होते हैं कंस्ट्रिक्शन से। ये आपको कंस्ट्रिक्शन नज़र आ रही है, ठीक है? This is constriction, ये कंस्ट्रिक्शन है। ये जो विजिलेशन हुई है थोड़ी सी, ये this is called, जो इस तरह से और इस तरह से हुआ हुआ है, ये क्या है? यहाँ पे कंस्ट्रिक्शन प्रेजेंट है, ये वाली कंस्ट्रिक्शन। क्लियर? उसके बाद यह मायरोफोर के अंदर ये एग प्रेजेंट है, मायरोफोर के अंदर ये क्या है? एग प्रेजेंट है। क्लियर?
ये फोर उसके सेल्स हैं टर्मिनल सेल के ऊपर ये ट्राइकोगाइन है कार्पोगोनियम बना हुआ है, ये लोअर पोर्शन मायरोफोर है, उसके अंदर एग है। ट्राइकोगाइन इस इन्विजिनेशन की वजह से, इन कंस्ट्रक्शन की वजह से अलहदा हो जाएगा और स्पर्म को रिसीव करेगा। क्लियर? नेक्स्ट इंशाल्लाह हम अपने जो नेक्स्ट लेक्चर है तो उसमें हम जो मज़ीद है इसकी जो डेवलपमेंट है उसको हम डिस्कस करेंगे। Thank you.